दोस्तो वर्षा का मौसा में ऐसा मौसा मौसा मौता है जो आप सभी को ख़वी पसंद होता है तो चलिए आज हम बात करते हैं वर्षा आखर कैसे होती है दोस्तों प्रतियर मौझूद करवंड एक्साइड वनेगस हैं प्रतियर पढ़ने वाले सूरी प्रिकासित पनुस्मा को आउसोसित कर लेती हैं जिसकारण प्रतियर मौझूद निचला वायूमंडल उपरी वायूमंडल के मकाबले अधिक गर्म होता है इसलिए जब बहुत गर्मी परती है तम निचले वायूमंडल की परत और अधिक गर्म हो जाती है एसकारण समद्रुबा धरातल भी गर्म हो जाते हैं जिससे उन्हों में लो परिसरत था हाई प्रेसर क्रियेट होता है यह दिन और लाद के समय अलग अलग हो सकता है इस परिक्रिया के दोरान समद्रुबा अन्य जल सुरुतों का पानी जलवास परिक्रिया के दोवारा उपर उटने लगता है परती हैं मीटर पर ताप करम साड़े छेट गरी करता जाता है इसकारण उपरी बागमिनल में जलवास पर ठंडी हो जाती है और सुख से पार्टिकल्स के साथ मिलकर यह बर्प का रूप ले लेती है संगिनल पर गिया के दोरान इसका भार जावस्ती परिक्रिक्र से देख हो जाता है तब यह प्रतिविय गरोत वकर संबल के कारण धरातल पर जल की बूद्वा थवावलों के रूप में करता है इसे ही हम वर्षा कहते हैं परवती इस्थानों पर जब वर्षा होती है उसे परवती वर्षा कहा जाता है इसमें वर्षा किसी विशेज पर वस्याणी के एक तरब तो बहुत अधिक होती है परंतो दूसरी तरब एना के बराबर होती है इसी तरह संबनी ये वर्षा मैदानी चेत्रों में होती है यह एक प्रकार की सामान वर्षा होती है इसी प्रकार चक्रवाती ये वर्षा भी होती है जो कि किसी विशेज अस्तान पर लोग रेसर के क्रियेट होने कारण होती है ऐसे में किसी विशेज एस्तान पर बहुत अधिक मुशलधार बारिस होती है एस परकार बर्सा को मुख्रूब से तीन भागों में बाटा गया है दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और इसी तरह के अने बहुत इंफेक्ट जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे जैसे आने वाले वीडियो आपको तुरंत मिल सके